Hi friends, welcome to my channel. Today we're going to do a craft which is related to maths addition. जैसे कि आप देख रहे हो पेपर को मैंने फोल्ड करके आपको बता दिया है कि फर्स्ट कैसे फोल्ड करना है। आपको अगर नहीं समझ में आया दोबारा आप री रिवाइंड करके देख सकते हैं। और मैंने टू कार्डबोर्ड्स लिए हैं ओवल सॉरी सेमी सर्कल के शेप का। Then मैंने दोनों को चिपकाया है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा पोर्शंस हैं मैंने बाहर के काट दिया है। तो आप संभाल के थोड़ा केयरफुली कट करें और चिपकाने के टाइम भी बी केयरफुल because आपको ऐसे ओपन करना पड़ेगा जैसे कि आराम से ये ओपन एंड क्लोज हो पाए। और मैंने, आप देख पा रहे हो, मैंने यहाँ पे एक मॉन्स्टर की लुक दी है। आप अगर चाहो तो किसी भी एनिमल या कोई भी बॉय और गर्ल का शेप भी दे सकते हो। उसमें टीथ्स को आप ट्रायंगल ना करके स्क्वायर शेप्स दे सकते हो। तो और मैंने एक रेक्टेंगल शेप लिया है कार्डबोर्ड जिसमें कि मुझे कुछ राइट डाउन करना है जो कि बच, बच्चे रीड आउट करेंगे एंड फिर काउंट करके टीथ्स को लिखेंगे वहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है एंड हम इसको ऐसे चिपकाएंगे, ओनली the नीचे वाला पोर्शन ही अटैच रहेगा, ऊपर वाले पोर्शन में हम गम नहीं लगाएंगे। सो, आप प्रोसेस को ध्यान से देखें क्योंकि हमें ऊपर का मतलब ओपन कर करना है ना, तो अगर चिपक जाएगा then वो ओपन नहीं होगा। तो जब भी आप करें थोड़ा सा ध्यान रखें उसका। और मैंने कलर करने सॉरी स्केचिंग कर रही हूँ अभी। फिर बेटर है कि पहले आप डिसाइड कर लो कहाँ पे चिपकाने से बेटर रहेगा, तो फिर उसके बाद सही रहता है। और कलर करने में भी इजी रहेगा अगर आप सिंगल सिंगल अभी कलर करोगे तो। फिर एक बार चिपक जाएगा then उसके हिसाब से आपको करना पड़ेगा। अब हम स्केचिंग हमने कर ली है, फिर इरेज कर रही हूँ पेंसिल्स के जो भी लाइंस थे, क्योंकि पेंसिल लाइन दिखते हैं तो फिर अच्छा नहीं लगता है। अब स्केचिंग कंप्लीट हो गई है। अब मैं कलरिंग कर रही हूँ। बाकी मैंने एक्रेलिक कलर्स यूज़ कर लिया है क्योंकि ज़्यादा स्पेस कवर रहेगा एंड थोड़ा डार्क भी रहता है। These are paints. तो मैंने अभी नीचे का पोर्शन आप जैसे देख रहे हो चिपका दिया है और ऊपर का मूवेबल है। Now our monster is ready and you can give it to your kids to for the activity. You can make them count uh, by opening this, and uh, I think they will enjoy it. Uh, So this is uh, the purpose of doing uh, this craft. Thank you for watching. Thank you so much, and uh, see you in my next video. Take care. Bye bye.